नमस्कार दोस्तों, आज फिर मैं वीडियो लेकर आया हूँ। पिछला वीडियो मैंने APR पे बनाया था और काफ़ी लोगों ने उसको पसंद किया, उसके लिए धन्यवाद। APR के ऊपर बनाने के बाद मैंने देखा कुछ बातें और रह, रह गई उसमें, जैसे कैलकुलेशन APR का किस तरह किया जाता है सिलेक्शन में, स्पेशली गजटेड का जो एग्ज़ाम होते हैं, अभी रिसेंटली नोटिफिकेशन निकल रहे हैं लोगों के, तो गजटेड में लोगों को मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों को लगता है कि मेरी जानकारी के हिसाब से कईयों को मालूम नहीं है कि कैसे कैलकुलेशन होता है। तो मैंने कहा चलो कैलकुलेशन बता दूँ और थोड़ा APR के बारे में कुछ और जानकारी मुझे मिली तो मैंने कहा उसको भी शेयर कर दूँ। तो उससे पहले मैं पिछले वीडियो में कुछ बताना भूल गया, थोड़ा सा रह गया था, मैंने कहा थोड़ी सी बात और कर दूँ कि APR भरने के लिए ये जो बात है वो रिपोर्टिंग और रिव्यूइंग ऑफिसर के लिए है। तो मेरा ये मानना है, उनको सजेशन है कि कोई भी रिपोर्टिंग ऑफिसर और रिव्यूइंग ऑफिसर जो होते हैं वो जब भरते हैं तो कई बार मैंने देखा कैजुअली भरते हैं कि चलो ठीक है हमारा काम है, क्योंकि APR जो होता है वो किसी भी कर्मचारी का भविष्य डिसाइड करता है उसको प्रमोशन MACP में। तो APR को हम कैजुअली भरते हैं तो उसके भविष्य के साथ एक खिलवाड़ हो जाता है। तो मेरा एक रिक्वेस्ट बोल सकते हैं, सजेशन बोल सकते हैं कि जब APR को हम भरें तो रिपोर्टिंग और रिव्यूइंग ऑफिसर पहले उसकी एबीसी जो भी आगे एडवांसमेंट है, उसका करियर एडवांसमेंट है, उसको ध्यान में रख के भरें कि अगर प्रमोशन चैनल है तो हालाँकि प्रमोशन में requirement generally up to level six जो है एवरेज चाहिए, छः नंबर चाहिए तो इजीली आ जाते हैं एवरेज, और लेवल सिक्स एंड अबव यानी सेवन एंड अबव के मामले में आपके आठ चाहिए तो आठ में भी गुड में आता है, लेकिन MACP के मामले में मिनिमम आपको बारह नंबर चाहिए ना वेरी गुड चाहिए। तो कई ऐसी एबीसी हैं जहाँ पे तीन प्रमोशन नहीं आते। अभी तो ठीक है लेवल सेवन, लेवल लेवल एट और नाइन आ गया है अड़तालीस सौ चौपन सौ। पहले ये था जो जेई या डाइट जो एसएससी में जो लोग आते थे उनको सिर्फ MACP ऑप्शन होता था, और अभी भी एसएससी के पास दो ही प्रमोशन होते हैं, तीसरा नहीं होता है। तो इसको ध्यान में रख के सीआर भरे जाएं, ग्रेडिंग दिया जाए कि कर्मचारी के आगे अगर प्रमोशंस नहीं है, MACP है तो एटलीस्ट वेरी गुड जो सीआर है देना है नहीं देना। मैं आपको देने को नहीं बोल रहा हूँ कि सबको वेरी गुड आप कर दीजिए, मेरा सिर्फ ये कहना है कि जो कर्मचारी काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, हम कई बार कैजुअल भरने में उनको गुड कर देते हैं, तो वो जरा देख लीजिए कि कैजुअल ना भरा जाए। अगर कोई कर्मचारी काम अच्छा है, ठीक है उसका, तो वेरी गुड दिया जा सकता है तो जरूर दिया जाए दिया जाए। मेरे पास एक केस आया था जिसमें कोई ग्रुप डी स्टाफ थे यहाँ पर और लेडी थी कोई, और उनका गुड कर दिया था और फिर MACP भी उनको नहीं मिला। मैंने जब बात की उनके ऑफिसर से, असिस्टेंट स्कूल ऑफिसर से, बोला अरे यार मैं ध्यान नहीं दिया, मैंने तो ऐसे कैजुअली भर दिया। उसकी वजह से उनका एक, एक साल का MACP नहीं मिला, फिर अगले साल फिर उसको मिला उसको। तो कई बार हम कैजुअली भर देते हैं। ग्रुप डी के मामले में जो लेवल एटीन में है उनको कई बार आगे चैनल में नहीं आता है तो प्रमोशंस नहीं होते हैं, तो अगर आपको लगता है उनका काम अच्छा है, ठीक है, सेटिस्फेक्शन है, तो एटलीस्ट वेरी गुड सीआर दिया जाना चाहिए, ऐसा मेरा पर्सनल व्यू है। इसको प्लीज़ ऑफिशियली ना देखें। जो तो एपीआर भरने वक्त, जैसे जब मैं भी एपीआर भरता हूँ अपने सबऑर्डिनेट स्टाफ के, तो मैं इस चीज़ को ध्यान रखता हूँ कि इसका MACP या प्रमोशन के मामले में क्या इफेक्ट होगा। कोई कर्मचारी काम नहीं करता है instead of instead of repeated instruction या आपके गाइडेंस, आपके डांटने के बाद भी, तो फिर आप उसका सीआर खराब करना चाहे जरूर कीजिए। मैं तो कहता हूँ आपको, अगर काम नहीं कर रहा है, लेकिन अगर काम कर रहा है, अच्छा कर रहा है, तो सीआर देने में कंजूसी नहीं होनी चाहिए। ये मेरा एक रिक्वेस्ट बोल सकते हैं आपको। उसके अलावा एक और मुझे बोलना था कि लेवल सिक्स एंड अबव जो लोग होते हैं, मैं अभी भी इसमें बताऊंगा अभी वीडियो में डिटेल में, उनको सेक्शन टू भरा जाता है एपीआर में। जो सेक्शन टू गजिस्टेट का जो अभी एग्जाम होंगे, जितने भी एपीओ है, एएन है, एसटी है, एएमई, जिनके एग्जाम होंगे, उनका लेवल सिक्स के अबव वालों के लिए सेक्शन टू भरा जाता है। तो तो लेवल सिक्स एंड अबव वाले जो होते हैं गजिस्टेड एग्जाम में के लिए एलिजिबल होते हैं। तो इसमें भी मुझे कहना है, कई बार कई लोग जो होते हैं, मेरे से बात भी होती है और मैंने खुद ने लाइव देखा है कि लोग एपीओ की तैयारी कर रहे हैं या एएन की तैयारी कर रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं और अच्छे वर्क कर रहे हैं। तो ऐसा उसमें मेरा एक सजेशन है, रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इसको ऑफिशियल ना लिया जाए कि आप जब भरते हैं तो आप देखिए कोई आपकी जानकारी में अगर आता है कि बंदा जो है ऑफिसर की एपीओ की या गजिस्टेड ऑफिस तैयारी कर रहा है, उसका काम अच्छा है, तो सीआर उसके प्लीज़ अच्छे भरे ताकि उसकी गजिस्टेट में आने की संभावना बढ़ जाए और रिटर्न तो क्वालिफाई करेगा, प्लस सीआर की वजह से कई बार क्वालिफाई नहीं कर पाते। इवन मैं अपनी भी बात करूं तो मैं खुद एपीओ बना हूं ड्यू टू एपीआर। रिटर्न में मार्क्स मेरे ठीक थे, लेकिन एपीआर में अगर मेरे मार्क्स अगर आउटस्टैंडिंग नहीं होते तो मैं एपीओ एपीओ नहीं बन पाता। तो इसमें एक बात मुझे कहनी थी कि जनरली मैंने देखा है, जैसे मैं विजिलेंस में था, और तो जो लोग एक्स कैडर पोस्ट में है, डेपुटेशन में रहते हैं या विजिलेंस में जाते हैं, उनके सीआर जनरली अच्छे होते हैं, या टीचिंग में जो उदयपुर में ट्रेनिंग करते हैं या जेडआईटीआई में जो होते हैं, यानी बाहर जितने भी एक्स कैडर पोस्ट में काम करते हैं, उनके सीआर कई बार आउटस्टैंडिंग होते हैं। उसकी वजह से वो लोग एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, पैनल पर आते हैं। जो रेगुलर जो एम्प्लॉय होते हैं, जो मेन एम्प्लॉय है जिसकी वजह से रेलवे चल रही है, मेरा मानना है कि जो मेन हमारे कर्ता दाता होते हैं, वो हमारे लाइन पे जो लोग काम करते हैं, वो दिन रात जो है डे नाइट काम कर रहे हैं, वो मेहनत ज़्यादा कर रहे हैं और वो भी डिजर्व करते हैं गजिस्टेड के लिए। तो मेरी बस एक सजेशन है कि अगर वो अच्छा काम कर रहे हैं तो प्लीज़ दिमाग में इस चीज़ को रखा जाए कि वो लोग एपीओ का तैयारी कर रहे हैं या गजिस्टेड का ईएन का तैयारी कर रहे हैं, एएसटी का तैयारी कर रहे हैं, और अगर आपको लगता है वो अच्छा काम कर रहे हैं तो उनके प्लीज़ अच्छे सीआर दिए जाएँ। तो सीआर देते वक्त इस बात का भी ध्यान रखा जाए कि बंदा जो है वो गजिस्टेड की तैयारी कर रहा है तो काम के अनुसार उसको सीआर में मार्किंग की जाए।
और एक और मुझे बात बोलनी थी कि MACP के पर जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसमें जो मेरा मेन रहता है कि कई लोगों को ये डाउट्स हैं मेरे पास MACP में कि सर MACP में एवरेज करना है कि नहीं करना है। जैसे हम Selection में तो हम करते हैं कि पिछले तीन साल का सीआर, तो ये बता दूँ कितने साल का सीआर लेना है। तो नॉन गजिस्टेड में हम प्रमोशन हो चाहे MACP हो, पिछले तीन साल का सीआर लेते हैं। एक तो ये बात है, वो पिछले तीनों साल के सीआर का हम एवरेज करते हैं, मतलब टोटल मार्क्स को एवरेज करते हैं। यानी कि रेलवे बोर्ड का लेटर में ये लिखा हुआ है कि MACP में जो है मिनिमम जो आपका ग्रेडिंग है वो वेरी गुड होना चाहिए। वेरी गुड का मतलब ये नहीं है कि आपको तीनों साल में वेरी गुड होना चाहिए। आपके वेरी गुड का मतलब इसमें ये है कि वेरी गुड का चार होता है तो तीन साल में बारह नंबर होना चाहिए। तो ऐसा हो सकता है कि एक साल आपके गुड है, एक साल वेरी गुड है, तीसरे साल अगर आउटस्टैंडिंग है तो दोनों मिला के बारह हो जाते हैं, तो वो MACP के लिए एलिजिबल होगा। ये सिर्फ मैं वर्बली नहीं बोल रहा हूँ, मैं आपको लेटर रेलवे बोर्ड का दिखाऊंगा, क्लेरिफिकेशन दिखाऊंगा। ये खुद एक रेलवे सेंट्रल रेलवे, तो इसने रेलवे बोर्ड के लेटर को कोट किया और रेलवे बोर्ड का लेटर भी मेरे पास है। तो मैं ये बता दूं आपको, एक तो ये कि जो आपको एवरेज करना है तीनों साल के सीआर में, एक तो ये मुझे बोलना था आपको। और एक और मैंने बोला था कि MACP हम जब देते हैं उसके बारे में जरा एक बता दूं। यहाँ पर लेटर जो है हमारा, ये रेलवे बोर्ड का लेटर है MACP का। इसमें जो हमको MACP जो करना है, हमको एक जनवरी को जो MACP करना है, सपोज अभी आपकी जो अभी जनवरी चौबीस आएगी तो फर्स्ट हाफ में जो हम करते हैं जनवरी के महीने में, वो अगले साल अब सितंबर अप्रैल से लेकर सितंबर में जिन लोगों का MACP ड्यू हो रहा है उन लोगों का हम एडवांस में करते हैं। जैसे हम प्रमोशन भी हम नेक्स्ट वन ईयर या पंद्रह महीने का या अगले दो साल का असेसमेंट एंटीसिपेटरी वैकेंसी हम लेते हैं, फिर प्रमोशन करते हैं। सिमिलरली MACP भी एडवांस में करने को रेलवे बोर्ड ने बोला है कि जनवरी में जो हमको MACP करना है वो अगले अप्रैल टू सितंबर जो लोगों का MACP ड्यू हो रहा है उनको एडवांस में करने का रेलवे बोर्ड ने बोला है। सिमिलरली जुलाई में जो MACP एक जुलाई फर्स्ट जुलाई में जो भी फर्स्ट वीक जुलाई में जो MACP करेंगे वो अक्टूबर से मार्च, आगे के जो अक्टूबर से मार्च का महीना होगा उसके लिए एलिजिबल होगा, वो हम करेंगे। और इसका मतलब ये भी होता है कि मान लीजिए जनवरी हम कर रहे हैं तो इन्होंने अप्रैल टू सितंबर बोला, लेकिन हो सकता है हमने पिछली बार नहीं कर पाए, लेट हो गए, तो अप्रैल से जनवरी से लेकर सितंबर तक सारे लोग भी आ जाएंगे उसमें। अब इसमें एक डाउट कई लोगों के मन में आता है कि हम सितंबर में जो बंदा सितंबर चौबीस में जो बंदा ड्यू हो रहा है, एक तो मैं क्लियर कर दूं आपको, सितंबर चौबीस रेलवे बोर्ड में बोला है तो सितंबर चौबीस लेना, अक्टूबर नहीं लेना। जितना रेलवे बोर्ड ने बोला हमको उतना ही करना है। तो सितंबर चौबीस में कोई बंदा का MACP ड्यू हो रहा है तो अभी हम ए, उसका एपीआर कौन सा लें, क्योंकि हमारे पास अभी दो हज़ार बाईस तेईस तेईस का एपीआर आपको आएगा अप्रैल के बाद आएगा, मार्च इकतीस मार्च के बाद खत्म होगा तो अप्रैल के बाद इस एपीआर को मिलेगा। तो हम कैसे करें? तो मेरा ये मानना है, ये पर्सनल मैं अपना व्यू बता दूँ उसको कि इंटरप्रिटेशन बता रहा हूँ कि कोई भी कर्मचारी का प्रमोशन हो चाहे MACP हो, अगर फ्यूचर डेट से हम उसको उसको ड्यू होता है तो हमको जिस डेट को ड्यू हो रहा है उस डेट तक के एपीआर को नहीं देखना है। हम जिस डेट को सुटेबिलिटी कर रहे हैं, यानी मैं फ़र्स्ट जनवरी को सुटेबिलिटी कर रहा हूँ, अगर मान लीजिए MACP कर रहा हूँ, नेक्स्ट सितंबर ट्वेंटी फोर में कोई आदमी का MACP ड्यू हो रहा है और कर रहा हूँ, मैं अभी कर रहा हूँ, तो अभी तक का मेरे पास जो अवेलेबल सी आर एपीआर है, यानी अभी तक का मुझे जो एपीआर होगा वो मेरे पास बाईस तेईस का नहीं होगा, इक्कीस बाईस का होगा, बाईस तेईस का नहीं होगा। तो इक्कीस बाईस से पहले के तीन सी आर हम लेंगे। तो ये मैं आपको दोबारा रिपीट कर दूँ कि एपीआर हम जो लेंगे वो जिस दिन हम सुटेबिलिटी कर रहे हैं वहाँ तक के जो अवेलेबल सीआर जो ड्यू हो जाते हैं एम्प्लॉय के, वहाँ को लेना है। प्रमोशन में भी सेम यही सिस्टम है, हम नेक्स्ट टू इयर्स का एंटीसिपेट लेते हैं, लेकिन जब प्रमोशन करते हैं उस दिन तक का हम एपीआर लेते हैं। लेकिन कंडीशन हमारी दोनों में ये रहती है कि हम सुटेबिलिटी करते वक्त तो सुटेबिलिटी जब जिस तारीख को ड्यू कर रहे हैं वहाँ तक एपीआर लेंगे, लेकिन प्रमोशन से पहले हम दोबारा एपीआर मांगते हैं, मतलब उसके खिलाफ डीआर विजिलेंस केस मांगते हैं। तो जैसे प्रमोशन पे मांगते हैं उस वक्त मेरा भी मानना यह है कि जब हम सितंबर 24 को किसी का MACP ड्यू हो रहा है तो सितंबर 24 को एक बार हम डीआर क्लियरेंस ले लेना चाहिए कि और मान लीजिए उस दिन से पहले ड्यू होने से अगर एक दिन पहले भी कोई मेजर डीआर उसके खिलाफ आ गया है, एस एफ I उसको मिल गई है, तो फिर वो उतना पोस्टपोन होगा जैसा हम प्रमोशन में करते हैं। ये मेरा इंटरप्रिटेशन है कि उस नेक्स्ट हम तो एडवांस में हम कर सकते हैं और एडवांस में जिस देश को कर रहे हैं वहाँ तक कि हमको एपीआर जो भी अवेलेबल एपीआर है वहाँ तक लेना है। ये छोटी सी बात मुझे तीन चार बातें बोलनी थी। अब मैं इसमें बात करता हूँ जो लेटर है ये ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने निकाला है, सेम रेलवे वेस्टर्न रेलवे में निकाला, वो भी मुझे मिला नहीं तो मैंने कहा चलो इसी से बात कर लूँ। इसमें तीन बातें उन्होंने बोली है। पहला तो ये बोला है कि grant of financial accommodation under MACP the prescribed benchmark would be very good जो कर दिया है उन्होंने, ये तो आपको मालूम है कि 25 जुलाई से किया है 2016 से। इसमें लिखा था reference has been received from Samastipur division seeking clarification whether the very good benchmark specified in board's letter number 2016 should be for each year और overall grading for three years as very good can be considered for the purpose of. ये क्लेरिफिकेशन रेलवे बोर्ड से मांगा गया था कि हमको हर साल का वेरी गुड सीआर चाहिए कि हमको टोटल हमको ओवरऑल ग्रेडिंग चाहिए वेरी गुड यानी बारह नंबर चाहिए। यहाँ इन्होंने कहा है the above issue has been examined and it is clarified that wide railway board wide railway boards letter number जो है उन्नीस बारह सोलह, the benchmark for grant of financial upgradation under MACP has been fixed as very good for all post and as per board's clarification ये 2010 का 25 बाय 2010 से आरबी नंबर है। The overall grading for the all three years is very good put together total 12 marks should be adopted for considering the benchmark under MACP। तो यहाँ उन्होंने कहा है कि जो 25 बाय 2010 जो रेलवे बोर्ड का लेटर है, ये रेलवे बोर्ड का लेटर मैं अभी बात करूँगा आपसे।
इसमें कहा गया है कि इनको ओवरऑल ग्रेडिंग करना है, ना कि ईच ईयर का करना है। इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूजन है, काफ़ी मेरे पास अभी भी लेटर आ रहे हैं, क्वेरीज आ रही है। तो मैं बता दूं आपको कि टोटल 12 नंबर होने चाहिए तीन साल के एपीआर में। ये क्लेरिफाई किया है ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने, ई सी आर ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने, और ये रेलवे बोर्ड के लेटर पर बिल्कुल सही बताया उन्होंने। Further it has been decided by railway board RB number है 86 by 2019 that APR grading good for the period prior to 25/7/16, that is the date from which the new benchmark was made applicable, may be treated as very good. यानी कि इसका मतलब यह है कि 2016 से पहले की जो अगर किसी के गुड सीआर हैं तो उनको भी वेरी गुड माना जाएगा for the purpose of MACP only, selection में नहीं माना जाएगा। एपीएमसीपी पर्पस में कहा गया है कि अगर वेरी गुड है, गुड है तो उसको वेरी गुड माना जाएगा 2016 से पहले। तो ये बात कही है इन्होंने, ये एक पूरा अच्छा क्लेरिफिकेशन मुझे मिला। और यही चीज़ रेलवे बोर्ड, इन्होंने रेलवे बोर्ड के 2010 का लेटर को इन्होंने संज्ञान में लिया है। इसमें बता दूं आपको, दोबारा पढ़ देता हूँ। तो matter has been examine in consultation with DOPT and it is clarified that ACR for the same period is required for DPC purpose are to be considered while granting the benefit under MACP scheme. तो जैसे डीपीसी में जिस प्रकार से हम सिलेक्शन में जो हम पिछले तीन साल का सेम पीरियड का मतलब इसमें आता है कि पिछले तीन साल का लेना है, कितने साल का लेना अगर क्वेश्चन आता है तो सेम पीरियड लेना है, जैसे हम प्रमोशन में करते हैं वैसे ही MACP भी लेना है तीन साल का। Further, the practice of averaging ACR rating as follows in case of normal DCP be adopted with reference to respective benchmark for MSc purpose. तो इसमें भी यही कहा है कि जैसे हम प्रमोशन में एवरेजिंग करते हैं पिछले तीन साल का, सेम MACP में भी तीन साल का करना। ये मेरे ख्याल से बहुत लोगों को डाउट है, अभी भी काफ़ी लोगों को एवरेज करना है नहीं करना है। तो मेरे ख्याल से इतना स्पेसिफाइड जवाब रेलवे बोर्ड ने दे दिया है 2010 में, फिर भी हमको डाउट करना है हम लोग को ठीक नहीं है, तो एवरेज किया जा सकता है आपको। अब कैलकुलेशन मैंने आपको बताया थे लेवल सिक्स के अंदर आ, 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 जो गजिटेड का जो सॉरी नॉन गजिटेड का जो सिलेक्शन होते हैं उसमें मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि अप टू लेवल सिक्स जितने सिलेक्शन होते हैं उसमें छः नंबर लाने हैं और सेवन एंड अबव के लिए आठ नंबर लाते हैं। अब गजिटेड में एपीआर का कैसे कैलकुलेशन होता है वो एक बताना जरूरी है मेरे ख्याल से, जो लोग गजिटेड का एग्जाम तैयारी कर रहे हैं। ये हमारा कैलकुलेशन है गजिटेड का, ये मैं बता दूं रेलवे बोर्ड का लेटर है thirty nine nine by twenty two RB number है। इसमें मैं बता दूं आपको कि ये हमारे कोई एम्प्लॉय है मिस्टर एक्स, तो हमारी जो ओवरऑल ग्रेडिंग मैंने जब बताया था ये ओवरऑल ग्रेडिंग है, तो ये ओवरऑल ग्रेडिंग है और ये होता है grade grading for attributes. Attributes क्या होता है, ये हमारा लेवल सेक्शन जो है हमारा टू आता है, जो लेवल सिक्स एंड अबव के लिए एक सेक्शन टू होता है, ये ये बाकी लोगों में नहीं है। तो सेक्शन टू में ये चीजें आती है, इंटीग्रिटी आती है, फिर ये जो नंबर टू है स्पेशल एट्रीब्यूट्स, इसके अंदर आपका पहला आएगा क्वालिटी ऑफ लीडरशिप, जिसमें आउटस्टैंडिंग, वेरी गुड, गुड सब भरे जाते हैं। फिर capacity to take decision on the matter within his her competency, willingness to shoulder high responsibility, ability to inspire confidence, guide, motivation and obtain the best out of the staff, ability to enforce discipline. ये पांच है, एक दो तीन चार पांच। तो पांचों के अंदर भी आउटस्टैंडिंग वेरी गुड दिया जाता है। ये जो है लेवल सिक्स एंड अबव के लिए होता है। तो इसके अंदर ये पांच जो मैंने बताया था, ये पांच ये आपके आ गए, और ओवरऑल ग्रेडिंग ये होता है, ये वाला होता है। तो इसमें तो ये, ये पॉलिसी रेलवे बोर्ड ने जो निकाली, इसका, इसमें तो ये कहा गया था, इसमें जो थर्टी नाइन में कि अगर किसी के मान लीजिए कोई आजकल जो एपीओ के अंदर मैं बता रहा हूँ आपको, मान लीजिए कोई सीनियर क्लर्क बना है या कोई डायरेक्ट ही जेई में आया, सपोज किसी में आया और वो आ, किसी वजह से डायरेक्ट उसको तीन साल के सी आर ही हो रहे हैं, चार साल के, पाँच साल के नहीं हो रहे हैं, या चार साल के हो रहे हैं। अगर एक साल के सी आर नहीं हो रहे तो उसने एवरेजिंग करने को बोला, ये उसके ऊपर है। लेकिन कैसे कैलकुलेट करते हैं स्टेट का मैं बता दूं आपको। तो ये ओवरऑल ग्रेडिंग जो है ये गुड गुड वेरी गुड ये चार आ गए, और ये हमने इसको पांचों के जो हमने एट्रीब्यूट्स बताए थे पांचों के, ये पांचों के एट्रीब्यूट्स ये यहाँ आ गया, ए से लेके ई तक ही आ गए। तो इसमें करना क्या होता है, ये पांचों का यहाँ से ये मान लीजिए इसका यहाँ पे भी सपोज यहाँ पे गुड होता और ये चीज यहाँ होती, तो ये पांचों के हम टोटल लगा के यहाँ लिखेंगे यहाँ पर। और फिर ये जो पांच है, ये देखिए पार्ट ए और पार्ट बी हम करेंगे, तो पार्ट ए ये आपका हो गया, पार्ट बी के अंदर ये आएगा और इसमें पूरा ये पांचों को टोटल लगा के मान लीजिए एटी टू पॉइंट फाइव आ रहा है। तो फिर इसका दोबारा एवरेज निकालेंगे तो एटी टू पॉइंट फाइव में फिर पांच का डिवाइड करेंगे हम, तो कितना आएगा एटी टू पॉइंट फाइव में पांच का डिवाइड करके ये हो गया एटी टू पॉइंट फाइव में पांच का डिवाइड किया सोलह, सिक्सटीन पॉइंट फाइव आया। तो आप सेवनटीन पॉइंट फाइव और सिक्सटीन पॉइंट फाइव इन दोनों का एवरेज निकालेंगे, डिवाइड करेंगे, जैसे इन दोनों का टोटल किया थर्टी फोर और फिर डिवाइडेड बाय टू तो सेवनटीन। तो आपको मैं बता दूं, आपको पहले तो ये ग्रेडिंग आएगा, फिर ये जो पांचों फाइव इंटू फाइव आपका ये ट्वेंटी फाइव हो जाएंगे, तो ट्वेंटी फाइव को आप पाँच करने के लिए आपको फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये सबका टोटल आपको करके, इन सबका टोटल करके यहाँ एटी टू आया, एटी टू पॉइंट फाइव आया, जितना भी आए, तो एटी टू पॉइंट फाइव को आपको फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये ए पोर्शन हो गया और ये बी पोर्शन हो जाएगा। फिर ए प्लस बी हम करेंगे लास्ट में, तो ये आपका eighty two point sixteen point five, तो ए का टोटल आया सेवनटीन पॉइंट फाइव और ये बी का टोटल आएगा sixteen point five. A plus B करके डिवाइड करेंगे टू से, तो ये एक लंबा प्रोसेस है, ये आपको फिर भी डिटेल में देखना है। तो ये मैं आपको नंबर अभी नंबर बता देता हूँ, thirteen by thirty nine by twenty two आप सर्च करेंगे तो नेट पे आपको मिल जाएगा। तो ये जो मैं बता रहा हूँ, इस तरह का कैलकुलेशन करने से कई बार जो पैनल जो बनता है पॉइंट फाइव नंबर से ऊपर नीचे हो जाता है आपका। तो कई बार मैं ये भी बोलूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि जब जो लोग लेवल सिक्स एंड अबव है तो ये एट्रीब्यूट्स को भरने में भी ध्यान रखिए। कई बार मैंने देखा है कि ओवरऑल ग्रेडिंग जो होता है वो आउटस्टैंडिंग भरा जाता है एम्प्लॉय का, लेकिन यहाँ हम कई बार क्या करते हैं, लोग वेरी गुड गुड आउटस्टैंडिंग भर देते हैं, तो उसकी वजह से ये वाला जो ऑप्शन सेक्शन बी है इसमें काम यहाँ पे आपके तो पच्चीस आ गए, यहाँ टोटल करते हैं तो चौबीस आ जाता है, ट्वेंटी फोर आ गया। अगर थोड़ा बहुत कम कर दिया तो फिर टोटल जब हम करते हैं यहाँ पर तो यहाँ ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव हो जाता है, आधा नंबर कम होता है। अगर यहाँ अगर आपने कहीं भी थोड़ा कम ज़्यादा करने की कोशिश की तो उसके हिसाब से जो भी आपको करना कीजिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन देखिए कि कर्मचारी का काम कैसा है, उसको अच्छे से जांचिए, परखिए और ये ज़रूर ध्यान ध्यान में रखिए कि कर्मचारी गजिटेड एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहा होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये कैलकुलेशन मुझे बताना था, ये सेक्शन टू है हमारा, ये इस तरह का सेक्शन होता है। और अगर इसमें ये भी बता दूँ, मान लीजिए चार साल के सीआर है तो उसमें ये चार का टोटल लेके एवरेज किया जाएगा, जैसे गुड गुड आपके ये हो गए तीन तीन छः और ये चार चार आठ, तो छः और चार चौदह हो जाएगा। यहाँ पे निकाला हुआ ये देखिए चौदह, चौदह में ये चार से डिवाइड किया तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, तो यहाँ थ्री पॉइंट फाइव रखा। सिमिलरली यहाँ इन्होंने टोटल किया है तो ये सिक्सटी सिक्स आ रहा है, ये सिक्सटी सिक्स आ रहा है, इसको फोर से डिवाइड किया सिक्सटीन फाइव। तो अगर जिसका साल का सीआर नहीं है तो बच्चे को हम एवरेज ही निकाल के, इसको एवरेज निकाल के फिर यहाँ रख देंगे, तो यहाँ सिक्सटीन सिक्सटी सिक्स से डिवाइड किया फोर से तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव आया, तो हम यहाँ सिक्सटीन पॉइंट फाइव दें। तो जो तो बाकी जो रिमेनिंग सीआर है उनका एवरेज निकाल के जिस सीआर का अवेलेबल सीआर अवेलेबल नहीं है हम वहाँ का उसको एवरेज दे देंगे, एवरेज क्रेडिट दिया जाएगा। ये जीरो नहीं करना है, ये रेलवे बोर्ड ने बताया। इसके अलावा एक आया था, एक डाउट और आता है कि यूनियन, कई लोग यूनियन रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, writing of confidential reports of railway servant on foreign service to recognise labour union. हमारे यहाँ कहीं पे दो यूनियन है, एम्प्लॉयज यूनियन एंड मजदूर संघ, मैक्सिमम जगह जो है। अगर कई बार ऐसा होता है कि यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो फुल टाइम बेसिस में यूनियन में काम करते हैं, डेपुटेशन में जाते हैं, तो उनका एपीआर कैसे भरा जाएगा, इसके बारे में कई बार डाउट आता है। तो इसमें लिखा हुआ है, the board have considered the matter regarding writing of confidential report of railway servant deputed to recognise unions and have decided that in such cases where the railway servant are on foreign service to the recognized union, the confidential report should be neither be obtained from the federation and nor returned by the parent division, parent office for the period of such foreign service. तो इसमें कहा गया है जो भी कर्मचारी जो है वो डेपुटेशन में यूनियन में ही काम करते हैं तो उनका एपीआर जो है ना तो यूनियन वाले भरेंगे ना ही ऑफिस में भरेंगे। आप इसमें थोड़ा एक डाउट ये आता है कि क्या किया जाए, उनके वो प्रमोशन एमएससीबी क्या दिया जाए, तो इसके बारे में फिलहाल मेरे पास कोई सर्कुलर है नहीं। अगर आपके किसी के पास क्लियरिफिकेशन है तो प्लीज़ मुझे भेजें ताकि मैं अगले वीडियो में इस चीज़ को क्लियर करूं। फिलहाल तो ये कहा कि उनका भरा नहीं जाएगा, तो MACP कैसे देना है, प्रमोशन कैसे देना है, ये इशू अगर मिलता है क्लियरिफिकेशन तो मैं आपको बाद में देता हूँ आपको। सिमिलरली डेपुटेशन में जो गया हुआ है उनके लिए कहा गया है कि विद रेफरेंस टू लेटर ये है, the board has have carefully considered the matter and it is clarified that the in case of a railway servant on deputation, the conventional report prepared by outside department should be given the same value as a report prepared by the parent department. तो डेपुटेशन में भी सीआर भरने हैं कर्मचारी के, वो डेपुटेशन में जब सीआर भरे जाएंगे उनको सेम वेटेज देना है, ये कहा गया है रेलवे बोर्ड के इस लेटर से। तो ये एक छोटी सी वीडियो मुझे बनाने का था कि कैसे कैलकुलेशन किया जाता है नॉन गजिस्टेड में और गजिस्टेड में। नॉन गजिस्टेड में हमारे को सिंपल जो है, यहाँ बता दूं दोबारा कि ये ही ग्रेडिंग पकड़ते हैं हम, ये वाला ओवरऑल ग्रेडिंग ही पकड़ते हैं, ये वाला नहीं पकड़ते हैं। इवन लेवल सिक्स का लेवल सेवन में भी एग्जाम हो, लेवल एट में भी एग्जाम हो, तो इसका ये नहीं पकड़ते हैं हम लोग, सिर्फ ये ओवरऑल ग्रेडिंग यही पकड़ा जाता है। और बाकी जो गजिस्टेड के जो एग्जाम जितने भी होते हैं, group B seventy percent and thirty percent दोनों में इस तरह का कैलकुलेशन होता है गजिस्टेड में। तो ये आज मैंने कोशिश की छोटा सा वीडियो बना के कैलकुलेशन बता दूं। वीडियो मेरा कैसा लगा प्लीज़ बताइए, कमेंट कीजिए, और अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब से हमको भी मोटिवेट मोटिवेशन मिलता है। Thank you for watching video.